बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का। आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे class 12th है हमारी और सब्जेक्ट है हिंदी इलेक्टिव। तो सेशन 2022-23 के लिए आपका एक न्यू रिवाइज सिलेबस आ चुका है, जिसमें बहुत सारे जो डाउट्स हैं बच्चों के वो क्लियर कर दिए गए। मोस्ट कॉमन डाउट ये है कि term 1 का हमारा एग्जाम होगा भी या नहीं, अगर होगा तो इसका सिलेबस क्या रहेगा। तो देखो यहाँ पे क्लियर कर दिया गया है कि term 1 का एग्जाम जो रहेगा इसमें टोटल आपके 16 चैप्टर्स रहेंगे। अब देखो तीन बुक्स हैं आपकी, एक अंतरा, एक अंतराल और एक है अभिव्यक्ति माध्यम। तो इन तीनों को मिला के 16 चैप्टर्स बताए गए। टीचर्स की जिम्मेदारी है कि आपका सिलेबस जो है वो 31 सितंबर तक कंप्लीट करवा के आपका रिवीजन भी करवाए, क्योंकि मिडल ऑफ अक्टूबर 2022 में आपका जो term 1 रहेगा इसके एग्जाम्स स्कूल बेस पे कंडक्ट करवाए जाएंगे। ठीक है, तो term 1 के सिलेबस में ये कौन से 16 चैप्टर्स रहेंगे, क्या क्या आपको पढ़ना है, इसे अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। सेकंड बात आ जाती है यहाँ पे जो प्री बोर्ड है या फिर बोर्ड को लेके। तो प्री बोर्ड हो या बोर्ड हो, आप सभी को पता है इसमें आपका जो पूरा का पूरा चैप्टर्स होते हैं, यानी कि जो सिलेबस है वो पूछा जाता है, उन चैप्टर्स को हटा के जो एक्चुअल में डिलीट है। तो देखो ये टीचर्स की जिम्मेदारी है कि दिसंबर स्टार्टिंग तक आपका पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट करवा दे, क्योंकि मिडल ऑफ दिसंबर के बाद में आपकी जो प्री बोर्ड परीक्षाएं हैं वो स्टार्ट हो जाएंगी। प्री बोर्ड परीक्षाओं के Result के बाद और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की सीरीज चलाने के बाद, उसके बाद फिर से सिलेबस का रिवीजन करने के बाद मिडल ऑफ फरवरी 2023 में आपका जब बोर्ड होता है, जो बोर्ड एग्जाम्स हैं वो कंडक्ट करवाए जाएंगे। ठीक है, तो term 1 का syllabus exams, pre board, board का सिलेबस एग्जाम्स, इस सभी के बारे में आई होप के डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अब एक एक करके हम सिलेबस को समझ लेते हैं। तो सिलेबस को समझने से पहले अगर आपके दिमाग में कोई डाउट हो, कोई क्वेरी, कोई क्वेश्चन हो, तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो में दिखाया जाने वाला जो Pdf है हमारा और जो नोट्स वगैरह है, अगर उसे डाउनलोड करना है तो आप हमारा 12th क्लास का जो Telegram group है उसे जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है, दो तरीके से, एक तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, इससे आप कर सकते हो। ठीक है, अदरवाइज आपको सर्च कर सकते हो वहाँ पे ग्रुप का नाम GSK 12th क्लास। इस अब समझते हैं एक एक करके पहले बुक्स के बारे में। तो class 12th की जो हिंदी की टोटल 3 बुक्स हैं। सबसे पहली बुक है हमारी अंतरा भाग 2, दूसरी है अंतराल भाग 2 और तीसरी है हमारी अभिव्यक्ति और माध्यम। इसमें कोई डाउट नहीं है। अब एक एक करके हम जो हमारी बुक्स हैं इससे संबंधित पूरा का पूरा सिलेबस है। तो ये आपकी नीचे बुक आ गई यहाँ पे, ये है आपकी, देखो अंतरा में क्या है कि दो खंड होते हैं, एक है हमारा यहाँ पे काव्य खंड, ये उसकी विषय सूची है, और दूसरा होता है हमारा गद्य खंड, ये उसकी विषय सूची। तो अब बेसिकली हम समझते हैं कि term 1 के अकॉर्डिंग और term 2 के अकॉर्डिंग क्या क्या पढ़ना है। तो जो term 1 है उसके लिए देखो मैंने यहाँ से क्या किया है, इसी ब्लू कलर में अंडरलाइन कर रखा है बॉक्स के अंदर। ठीक है, और जो बोर्ड रहेगा उसमें तो खैर आपको ये पूरा ही पढ़ना है। तो सबसे पहले हम term 1 में समझ लेते हैं क्या पढ़ना। तो देखो term 1 जब होगा तो इसमें जो आपका कविता खंड है इसकी हम बात कर लेते हैं। इसमें भी दो हैं, एक है आधुनिक और एक है प्राचीन। तो आधुनिक में से जब term 1 का एग्जाम रहेगा तो आपको जयशंकर प्रसाद की ये दोनों पार्ट पढ़ने हैं। ठीक है, ध्यान से समझ लेना क्योंकि थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, बहुत से चैप्टर्स है ना इसलिए। तो जब आपका term 1 रहेगा ठीक है। तो कविता खंड में से जो आधुनिक चीज है हमारी, इसमें से आपको जयशंकर प्रसाद की ये दोनों पार्ट पढ़ने हैं, ठीक है। और जो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है, इनका आपको सिर्फ ये खा वाला जो है ना सरोज स्मृति, इसे पढ़ना है सिर्फ। गीत गाने दो मुझे, ये आपको छोड़ देना है, ठीक है, नहीं पढ़ना है इसे। फिर सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, इनके आपको ये दोनों ही पढ़ने हैं, ठीक है, टर्म वन में। तो आधुनिक कवि से ये हो गए। प्राचीन से अब हम यहाँ पे देख लेते हैं, तो प्राचीन में दो आपको पढ़ने हैं, एक है हमारे तुलसीदास जी, तो इनके भरत राम का प्रेम और जो पद है ये दोनों ही आपको पढ़ने हैं। फिर मलिक मोहम्मद जायसी का ये जो बारह मासा है ये भी आपको पढ़ना है, ठीक। तो कविता खंड कंप्लीट हो गया। अब आ जाता है हमारा यहाँ पे गद्य खंड। तो गद्य खंड में आपको सबसे पहले पढ़ना है यहाँ पे आ, ये रहा रामचंद्र शुक्ल, ठीक है, प्रेम धन की छाया स्मृति। दूसरा आपको पढ़ना है पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी का सुमरिनी के मन के, कंप्लीट। फिर आपको फोर्थ पढ़ना है फणीश्वर नाथ रेणु संवादिया, और फिफ्थ पढ़ना है भीष्म साहनी, गांधी नेहरू यासिर अराफात, ये पढ़ना है। ब्रजमोहन व्यास आप डिलीट लगा देंगे, इसे आपको नहीं पढ़ना, ना ही तो टर्म वन के एग्जाम के लिए और ना ही तो बोर्ड के एग्जाम के लिए। तो चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि जब आपका टर्म वन एग्जाम रहेगा तब आपको क्या क्या पढ़ना है, और जब आपका एनुअल होगा तब आपको यानी कि बोर्ड होगा तब क्या पढ़ना है। तो ये है हमारा टर्म वन का सिलेबस कंप्लीट हो गया। अब एक बार मैं पेन चेंज कर देता हूँ ब्लैक कलर से, तो जो रेड कलर से मैंने अंडरलाइन कर रखा है अभी के लिए, ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे, ये जो चीज़ है, ठीक है ना, ये आपके टर्म वन की है। अब बात ये जाती है आपके बोर्ड एग्जाम की। तो बोर्ड एग्जाम में जो आपका टर्म वन रहेगा ये तो आपको कंप्लीट पढ़ना है, ठीक है ना, ये जो है आपका, ये आपको पूरा का पूरा पढ़ना है। फिर यहाँ पे जो मेन आ जाता है वो ये है कि अब और क्या ऐड होगा। तो देखो आधुनिक की हम बात कर रहे थे, चलो हटा ही देता हूँ। अब देखो हम आधुनिक की बात कर रहे थे तो ये आपको पढ़ना ही है, बस ये आपको हटा देना है। तो इसमें अब ऐड हो जाएगा केदारनाथ, ठीक है, केदारनाथ सिंह जी के ये दोनों आएंगे बनारस और दिशा। रघुवीर सहाय के ये दोनों आएंगे तोड़ो तोड़ो और बसंत आया। विष्णु खरे की ये दोनों पार्ट आपके डिलीट है। आधुनिक कंप्लीट हो गया। अब प्राचीन, तो प्राचीन में आपकी ये दोनों तो आने ही है, टर्म वन का सिलेबस है तो। अब इसमें विद्यापति जिनका पद है ये आएगा आपका, दूसरा है घनानंद, इनका कवित और सवैया ये आएगा, ठीक। फिर आ जाते हैं यहाँ पे जो हमारा गद्य खंड है। तो गद्य खंड में पहले तो आपको ये सारा ही पढ़ना है, ब्रजमोहन व्यास को हटा देंगे हम, ठीक है ना। तो अब इसमें नया ऐड हो गया है असगर वजाहत का शेर पहचान चार हाथ, ठीक। निर्मल वर्मा का ऐड हो गया है जहां कोई वापसी नहीं है। फिर ममता कालिया का दूसरा देवदास और हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का कुटज ये ऐड हो गया है। रामविलास वर्मा आपको छोड़ देना। तो क्या है ये सिलेबस समझ गए?
देखो थोड़ा मुझे लगता है कॉम्प्लिकेटेड हो रहा होगा, ध्यान से समझना, सब कुछ इजी तरीके से। जो ये मैंने यहाँ पे ब्लू बॉक्स में अंडरलाइन कर रखा है, जहाँ पे मैं ब्लैक कलर से ये दोबारा से लाइन खींच रहा हूँ, यह है आपके term 1 का सिलेबस, ठीक है ना, यह है आपके। अब इसमें से जो देखो मैंने यहाँ पे ये रेड रेड सा लाइन लगा रखा है ना, इसे आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है ना, ये जो रेड रेड सा लाइन है इसे आपको नहीं पढ़ना है। बाकी जो अंडरलाइन कर रखा है पूरा बॉक्स के अंदर उसे आपको term 1 के लिए पढ़ना है। और फिर जब आपका एनुअल मोड रहेगा, जो बोर्ड रहेगा, तो उसमें आप इसको डिलीट कर दो, ठीक है ना, निशान लगाते चलो, इसको भी डिलीट कर दो इन दोनों को, और एक ये डिलीट कर दो, और इधर गद्य खंड में इसे डिलीट कर दो और इसे, और बाकी का आपका जो पूरा का पूरा सिलेबस है वो बोर्ड एग्जाम्स में पूछा जाएगा। तो term 1 और बोर्ड के एग्जाम को सिलेबस को लेके अब इस बुक से आपका कोई डाउट नहीं होना चाहिए, सारा अच्छे से समझा दिया मैंने, ठीक है। चलिए सेकंड बुक देख लेते हैं। अब है हमारी अंतराल बुक। तो सिंपल सा छोटा सा इसका सिलेबस है। जब आपका term 1 एग्जाम रहेगा तो आपको पढ़ना है सूरदास की झोपड़ी और बिस्कोहर की माटी, ये दो चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं term 1 के एग्जाम के लिए। और जब आपका बोर्ड रहेगा तो फिर आपको ये दो तो पढ़ना ही है, ठीक है, बोर्ड के लिए ये भी पढ़ना है, ये भी और ये भी। आरोहण आपका इस बार डिलीट है, ठीक है ना, ये डिलीट है। तो अंतराल की बात कर लें तो ये दो चैप्टर्स जो है ना, ठीक है, ये फर्स्ट के लिए आपको पढ़ना है और ये भी फर्स्ट के लिए आपको पढ़ना है। जब बोर्ड होगा तो ये भी पढ़ना है, ये भी और ये भी। सेकंड आपका डिलीट है। ओके, थर्ड बुक की हम बात कर लेते हैं जो कि है अभिव्यक्ति और माध्यम। तो अभिव्यक्ति और माध्यम में हम यहाँ पे देखेंगे तो जब आपका term 1 एग्जाम रहेगा तब इसमें आपको क्या क्या पढ़ना होगा। तो इसमें देखो आपको मोस्टली जो है वो 5 चैप्टर पढ़ने हैं। सबसे पहला चैप्टर हमारा चैप्टर नंबर थर्ड, अब विभिन्न माध्यमों के लिए लेखन, पहला चैप्टर term 1 के एग्जाम के लिए। दूसरा है हमारा चौथा, पत्रकारीय लेखन के विभिन्न रूप और लेखन। तीसरा है कैसे बनती है कविता, चैप्टर 6। और चौथा है हमारा नाटक लिखने का व्याकरण, चैप्टर 7। और चैप्टर 13 रहेगा नए और अप्रत्याशित विषय, यानी कि जो मैंने ब्लू कलर से अंडरलाइन कर रखा है बॉक्स में वो term 1 का सिलेबस है, ठीक है। तो ये term 1 में आपको टोटल थर्ड, फोर्थ, सिक्स्थ, सेवन्थ और थर्टींथ ये आपको पढ़ने हैं, ठीक है ना। फिर जब बोर्ड रहेगा तो आपको तीन चार पाँच छः, सॉरी तीन चार पाँच छः सात आठ, हाँ ये एक लाइन से आप लगा सकते हो कि हमें चैप्टर नंबर 3 4 5 6 7 8 और ये 13, टोटल हमें ये 7 चैप्टर अपने बोर्ड एग्जाम्स के लिए रेडी करने पड़े, ठीक है ना, किससे, अभिव्यक्ति और माध्यम से। और जब आपका term 1 होगा तो ये जो मैंने ब्लू कलर से यहाँ पे बॉक्स में अंडरलाइन कर रखे हैं, बस ये आपको पढ़ना, ठीक है। और बोर्ड में आपको टोटल 7 पढ़ना। तो सिलेबस आपको यहाँ पे अच्छे से समझ में आ गया होगा, कोई डाउट नहीं होगा। अगर अभी भी आपका कोई डाउट हो, कोई क्वेरी, कोई क्वेश्चन, तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो या फिर Telegram group में आप वहाँ जो नोट्स वगैरह हैं उसे डाउनलोड कर सकते हो। अब हम चलते हैं आपके ऑफिशियल सिलेबस की तरफ।
तो देखो ये हमारा ऑफिशियल सिलेबस है, चलिए देखते हैं क्या है। तो वार्षिक पाठ्यक्रम दो हज़ार बाईस class 12th हिंदी ऐच्छिक कोर्स जीरो जीरो टू है। तो जब आपका term 1 होगा तो अंतरा भाग एक से काव्य खंड में आधुनिक में देखो आपको ये ये पढ़ने हैं, ठीक है। फिर प्राचीन में देखो आपको ये दो पढ़ने हैं, और अंतराल भाग एक से आपको ये पढ़ने हैं चैप्टर फर्स्ट और थर्ड। अभिव्यक्ति माध्यम से आपको चैप्टर थ्री, फोर, सिक्स, सेवन और थर्टीन पाँच ये पढ़ने थे, अभी मैंने आपको बता ही दिया है। उसके बाद गद्य खंड में अंतरा किताब रहेगी, उसे आपको ये जो चार है ये आपको पढ़ने हैं। और उसके बाद जब आपका सेकेंड टर्म रहेगा, जो बोर्ड रहेगा, उसमें term 1 तो जो हो गया वो तो पढ़ना ही है। फिर आपको काव्यखंड में ये दो और ऐड हो जाएंगे, केदारनाथ और रघुवीर सहाय। फिर काव्यखंड में जो प्राचीन है उसमें विद्यापति, घनानंद ये ऐड हो जाएगा आपका। गद्यखंड में असगर वजाहत, निर्मल वर्मा, ममता कालिया, हजारी प्रसाद द्विवेदी ये ऐड हो जाते हैं। और फिर अंतराल में चैप्टर फोर ऐड हो जाएगा और इसमें चैप्टर फाइव, एटीन और थर्टीन ये ऐड। तो इस तरीके से ये तो आपका ऑफिशियल सिलेबस है। अगर आपको इसे डाउनलोड करना है तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन जरूर कीजिएगा, ठीक है ना। ट्वेल्थ क्लास जेएसके ट्वेल्थ क्लास इस तरीके से सर्च करके, या फिर टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जरूर ज्वाइन, ठीक है ना, ताकि आप जो Pdf है वो इजीली तरीके से वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, comment में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई हैं या नहीं, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस हम आपके लिए लेके आते रहते हैं। मिलेंगे बच्चा आप, आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहें, अपना ख्याल रखें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।